दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि भारतीय टीम इस विश्व कप को अपने नाम करे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, टॉस के साथ ही बाहर हुआ पाकिस्तान तो भड़क उठे पाकिस्तान के दिग्गज, कह दिया कुछ ऐसा जिसे सुनकर आपके भी उड़ जाएँगे होश। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने, वनडे विश्व कप के दौरान आज पाकिस्तान बनाम इंग्लैंड का रोमांचक मैच खेला गया, जिसमें इंग्लैंड की टीम के सामने टॉस हारने के साथ ही पाकिस्तान की टीम वर्ल्ड कप से बाहर हो गई, जिसको देख पाकिस्तान के दिग्गज भड़क उठे हैं। इसी बीच वसीम अकरम, रमीज रजा से लेकर शोएब अख्तर ने इंग्लैंड को खरी खोटी सुनाने के साथ एक ऐसा बयान जारी कर दिया है, जिसको सुनकर आपके भी कानों पर यकीन कर पाना मुश्किल होगा। तो आखिरकार वर्ल्ड कप से बाहर होने के साथ ही पाकिस्तान के दिग्गजों ने क्या बयान जारी किया, ये तो आपको बताएँगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, babarazam, viratkohli और rohitsharma में से कौन है बेहतरीन खिलाड़ी और कप्तान? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, वनडे विश्व कप काफी रोमांचक अंदाज में आगे बढ़ रहा है, जहां पर आज पाकिस्तान बनाम इंग्लैंड का रोमांचक मैच खेला गया। इस मैच में पाकिस्तान को सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए 288 रन की जीत चाहिए थी, लेकिन टॉस के साथ ही इंग्लैंड की टीम ने पाकिस्तान का सपना तोड़ दिया। दरअसल इंग्लैंड ने पहले गेंदबाजी के लिए पाकिस्तान को आमंत्रित किया, जिसके साथ पाकिस्तान का जीतना असंभव हो गया और पाकिस्तान की टीम वर्ल्ड कप से बाहर हो गई। जिसके बाद पाकिस्तान के तमाम दिग्गजों का बयान सामने आया है, जिसमें वसीम अकरम ने बयान देते हुए कहा है कि आज हमारी टीम को वर्ल्ड कप से बाहर होने का काफी बड़ा झटका लग गया है। हमारी टीम वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में पहुंच सकती थी, लेकिन इंग्लैंड को टीम ने जानबूझकर हमारे साथ छल किया, जिसके चलते हमारी पाकिस्तान की टीम वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में जगह बनाने में नाकामयाब रही। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि पाकिस्तान की टीम के पहुंचने के चांस पहले बल्लेबाजी करने के साथ थे, लेकिन टॉस में इंग्लैंड की टीम ने जानबूझकर पहले बल्लेबाजी ली और पाकिस्तान को गेंदबाजी करने के लिए मजबूर किया, जिससे एक बात तो स्पष्ट हो चुकी है कि पाकिस्तान की टीम को इंग्लैंड की टीम ने जानबूझकर वर्ल्ड कप से बाहर करने का पूरा प्रयास किया है। इंग्लैंड की टीम ने इस मैच में खेल भावना को आहत कर दिया है। तो वहीं रमीज रजा ने बयान देते हुए कहा है कि हमारी पाकिस्तान की टीम के पास सबसे बेहतरीन बल्लेबाज और गेंदबाज मौजूद हैं, लेकिन इस बात का अब कोई भी फायदा पाकिस्तान की टीम के लिए नहीं रहा है, क्योंकि पाकिस्तान की टीम सेमीफाइनल में क्वालिफाई नहीं कर पाई है। हालांकि हमारी टीम जीतने की पूरी कोशिश करती है, लेकिन इंग्लैंड की टीम ने हमारे लिए रास्ता काफी ज्यादा कठिन करने के बजाय बिल्कुल ही समाप्त कर दिया है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि पाकिस्तान की टीम बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए सेमीफाइनल में जगह बना सकती है, लेकिन इंग्लैंड की टीम ने अपनी कूटनीति के तहत हमें टॉस में पहले गेंदबाजी के लिए आमंत्रित कर सेमीफाइनल की पूरी उम्मीद को नष्ट कर दिया है। इससे एक बात तो स्पष्ट हो चुकी है कि इंग्लैंड की टीम ने खेल भावना को आहत किया है। तो वहीं शोएब अख्तर ने बयान देते हुए कहा है कि हमारी पाकिस्तान की टीम इस वर्ल्ड कप की सबसे मजबूत टीम दिख रही है, जिन्होंने बेहतरीन गेंदबाजी के साथ बेहतरीन बल्लेबाजी की थी। हालांकि जिस तरीके से उनका बेहतर प्रदर्शन जीत के लिए देखने को मिलना चाहिए था, उस तरीके का प्रदर्शन देखने को नहीं मिला है। हालांकि अंतिम मैच में इंग्लैंड को बुरी तरीके से हारने के लिए हमारी टीम पूरी तरीके से तैयार थी, लेकिन जिस प्रकार से इंग्लैंड में खेल भावना को आहत कर हमें पहले गेंदबाजी के लिए आमंत्रित किया, वो काफी गलत है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि आपको हमारी टीम को मौका जरूर देना चाहिए था। अगर हमारी टीम पहले बल्लेबाजी करती तो बेहतर प्रदर्शन करते हुए इंग्लैंड की टीम पर दबाव डालकर इंग्लैंड को बुरी तरीके से हरा सकते थे, लेकिन ऐसा करने का मौका ही नहीं मिला। तो वहीं शाहिद अफरीदी ने बयान देते हुए कहा है कि पाकिस्तान की टीम को अंतिम मैच में इंग्लैंड को कम से कम 280 रन से हराना था, जो कि मुमकिन नहीं था, लेकिन टॉस के समय इंग्लैंड की टीम ने पहले गेंदबाजी करने के साथ ही पाकिस्तान की टीम को बाहर कर दिया।
इस बीच में पाकिस्तान की टीम को बाद में बल्लेबाजी करते समय तीन ओवर में मैच जीतना था, जो लगभग असंभव था, लेकिन पाकिस्तान की टीम के साथ इंग्लैंड ने काफ़ी बड़ा धोखा करते हुए पहले गेंदबाजी के लिए बुला लिया और हमारी टीम पहले बल्लेबाजी करती तो हमारी टीम को हराना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल था। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि पाकिस्तान की टीम के साथ छल कपट करने में इंग्लैंड की टीम ने हमारे सामने हमारे अपने सम्मान को भी दबा दिया है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, इंग्लैंड की टीम ने जानबूझकर पाकिस्तान की टीम को वर्ल्ड कप से बाहर टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने के साथ किया या नहीं? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। दोस्तों, जहाँ एक तरफ़ वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल का समीकरण कंफर्म हो चुका है तो वहीं अब भविष्यवाणियों और प्रेडिक्शन का सिलसिला भी जोरों शोरों पर है, जहाँ अब कई दुनिया भर के बड़े बड़े दिग्गज धोनी से लेकर रिकी पॉन्टिंग, यहाँ तक कि शोएब अख्तर से लेकर god of cricket Sachin Tendulkar जैसे महान हस्तियों ने अब भारत के सेमीफाइनल के साथ साथ विश्व चैंपियन का ऐलान करते हुए जिसे अपना पसंदीदा बताया, उनकी बातें सुनकर तो सच में आप भी हैरत में पड़ जाएँगे। तो आखिरकार किस दिग्गज ने किया किस टीम का समर्थन, कौन बनेगा वर्ल्ड चैंपियन, उन सभी के बयान तो हम आपको दिखाएँगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, अफ्रीका, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में से आप किसके साथ है, नीचे comment करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, वर्ल्ड कप के उतार चढ़ाव भरे सफर का आखिरी दौर आ चुका है। डेढ़ महीने तक चलने वाले इस टूर्नामेंट में दस टीमों ने एड़ी चोटी का जोर लगा लिया। इस बार कई बड़े बड़े चमत्कार हुए। ऐसा लगा था कि कई नई टीमें इस बार सेमीफाइनल में जाएँगी और अंत में आते आते आखिरकार चार टीमों ने सेमीफाइनल में अपने जोश, जज्बे और जुनून से क्वालिफाई कर लिया है। जहाँ इंडिया के साथ साथ पाँच बार की विश्व चैंपियन टीम ऑस्ट्रेलिया, यहाँ तक कि अफ्रीकी टीम ने अपना जलवा दिखाते हुए सेमीफाइनल में जगह पाई, तो वहीं अंत में न्यूजीलैंड भी पाकिस्तान को हराकर सेमीफाइनल पहुँचने में कामयाब हो गया, जहाँ अब सेमीफाइनल का पूरा स्केड्यूल भी निश्चित हो चुका है। पहले नंबर वाली टीम इंडिया का मुकाबला चौथे पायदान पर मौजूद न्यूजीलैंड से वानखेड़े के मैदान पर 15 नवंबर को होने जा रहा है, तो वहीं दूसरे मुकाबले में जो कि 16 नवंबर को कोलकाता के ईडन गार्डन में खेला जाएगा, ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका एक दूसरे के आमने सामने एक दूसरे की उम्मीदों को चकनाचूर करने के इरादे से उतरेंगे। यानी कि कंपटीशन तो बहुत बड़ा है, हर एक टीम एक से बढ़कर एक है, सभी टीमों में मैच विनर की भरमार है। एक ऐसे ऐसे खिलाड़ी मौजूद हैं जो सिंगल हैंडली मैच का पासा पलटने का दम रखते हैं, यानी कि ये सेमीफाइनल तो और भी खास होने वाला है, जहाँ खास तौर पर इंडिया से लेकर अफ्रीका या फिर न्यूजीलैंड भी कोई गलती नहीं करना चाहेगा। लेकिन दोस्तों, सेमीफाइनल का रोमांच आते आते अब भविष्यवाणी और प्रेडिक्शन का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। सभी अपनी पसंदीदा टीम को विजेता बता रहे हैं। छोटे छोटे बच्चों से लेकर बड़े बूढ़े बुजुर्ग खिलाड़ियों से लेकर अब बड़े बड़े क्रिकेट दिग्गज भी अपनी टीम के साथ हैं। यहाँ तक कि दुनिया भर के कई दिग्गजों की भविष्यवाणियां भी सेमीफाइनल को लेकर सामने आई हैं। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले तो शोएब अख्तर ने कह दिया कि मेरा तो दिल टूट गया, माशाअल्लाह मैंने सोचा था कि हमारी टीम अच्छा खेलेगी, लेकिन उन्होंने हमें निराश किया, हम सेमीफाइनल से बाहर हो गए। खैर कोई बात नहीं, हमें इसी के साथ जीना होगा, यही सच्चाई है। लेकिन अब जो भी सेमीफाइनल है, मुझे लगता है कि इंडिया और अफ्रीका के बीच फाइनल मैच होगा।
और ये दोनों टीमें बहुत बेहतरीन रही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं न्यूजीलैंड भी अपना जलवा दिखा सकती है। हालाँकि किसी को भी कम नहीं आंका जा सकता, बस मैं परेशान हूँ भारत के खराब रिकॉर्ड से। वो अहम मौके पर गलती करते हैं, यदि उन्होंने कोई गलत काम नहीं किया तो वो आसानी से वर्ल्ड कप जीत सकते हैं। तो दोस्तों, वहीं ऑस्ट्रेलिया के महानतम कप्तान रिकी पॉन्टिंग का कहना है कि इस बार का सेमीफाइनल और भी खतरनाक होने वाला है। सभी टीम बेहतरीन फॉर्म में चल रही है। हालाँकि बाकी की तीन टीमों को किसी से बचकर रहना पड़ेगा तो वो है भारत, क्योंकि उन्होंने अब तक इस टूर्नामेंट में लाजवाब खेला है। लेकिन यही तो उसके साथ होता है, उनकी एक गलती उनकी पूरी मेहनत पर भारी पड़ती है। हाँ, यदि टीम इंडिया को न्यूजीलैंड ने हरा दिया तो ऑस्ट्रेलिया को चैंपियन बनने से कोई नहीं रोक पाएगा, लेकिन भारत को हराना इतना आसान नहीं है, ये बात मुझे पता है। उनके अलावा खुद god of cricket Sachin Tendulkar का मानना है कि मुझ पर पूरा भरोसा है कि इस बार भारतीय टीम वर्ल्ड चैंपियन बनेगी। हम इस ट्रॉफी का इंतजार कई सालों से कर रहे हैं, हमने अपना खून पसीना एक किया है। इसके पीछे पिछली बार हम सेमीफाइनल में बाहर हो गए थे, हर बार यही कहानी होती है, लेकिन इस बार की ये टीम अलग है, उन्हें बस सावधान रहने की जरूरत है। यदि वो खुद से कोई गलती नहीं करेंगे तो सामने कोई भी ऐसी टीम नहीं है जिन्हें वो हरा पाए। मुझे अपने खिलाड़ी पर पूरा भरोसा है। All the best team Rohit. यहाँ तक कि खुद महेंद्र सिंह धोनी का मानना है कि मुझे लगता है कि भारत आसानी से चैंपियन बनेगा, लेकिन यदि किसी टीम से बचकर हमें रहने की जरूरत है तो वो है फाइनल में अफ्रीका। उन्होंने इस बार सबसे लाजवाब खेला है, उनके अफ्रीका बल्लेबाजों ने हमें सावधान उनसे रहना पड़ेगा। बाकी ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड से तो हमें उतना खास परेशान होने की जरूरत नहीं है। भारतीय परिस्थितियों में ये दोनों टीमें हमारे कंपैरिजन में ज्यादा टिक नहीं पाएँगी। यदि पिच से स्पिनर्स को मदद मिली तो हम आसानी से वर्ल्ड कप जीत जाएँगे, इसका मुझे पूरा भरोसा है। पूरा देश यही कामना कर रहा है कि मेरी बातें सच हो। तो वहीं न्यूजीलैंड के महानतम कप्तान ब्रैंडन मैकुलम ने अपनी टीम का साथ दिया। उन्होंने कहा कि न्यूजीलैंड सेमीफाइनल में जीतेगी और फाइनल भी। हमारे पास वो टीम और रणनीति तैयार है जिससे हम वर्ल्ड चैंपियन बन सकते हैं। हाँ, भारत हमें चुनौती देगा, लेकिन हम उनसे निपटना जानते हैं। तो दोस्तों, सच में पूरी दुनिया सेमीफाइनल के लिए बहुत उत्साहित है, लेकिन आपको क्या लगता है कि कौन इस बार वर्ल्ड चैंपियन बनेगा? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर बताएँ। दोस्तों, इंग्लैंड ने टॉस जीतते ही पाकिस्तान हुआ विश्व कप से बाहर, तो पूरी दुनिया उन पर हंसने लगी। इतना ही नहीं, क्रिकेट के बड़े बड़े दिग्गजों ने भी पाकिस्तान के टॉस हारते ही न केवल उन्हें जमकर खरी खोटी सुनाई, बल्कि उन्हें आईना दिखाते हुए उन्हें दुनिया में कहीं मुँह दिखाने लायक नहीं छोड़ा। तो आखिर शोएब अख्तर से टॉस हारने पर क्या कुछ कहा वहीं वीरेंद्र सहवाग, धोनी, वसीम अकरम, केविन पीटरसन जैसे बड़े बड़े दिग्गजों ने कैसे पाकिस्तान के जख्मों पर छिड़का नमक, क्यों अकरम और अख्तर अपने आँसू नहीं रोक पा रहे थे, इन सभी दिग्गजों के बयान तो हम आपको दिखाएँगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है भारत के साथ सेमीफाइनल में कौन सी टीम जी आएगी, हमें अपने comment बॉक्स में नीचे जरूर बताइएगा। दोस्तों, विश्व कप का रोमांच अब खत्म नहीं हुआ है, अपने अंतिम पड़ाव पर पहुँच गया है, लेकिन आए दिन हर मैच में जबरदस्त घमासान देखने को मिल रहा है, जहाँ पाकिस्तान टीम सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के लिए इंग्लैंड से कोलकाता के ईडन गार्डन मैदान पर आमने सामने। पाकिस्तान को यह मुकाबला विश्व कप में बने रहने के लिए जीतना बेहद जरूरी है। पाकिस्तान को सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के लिए इंग्लैंड को बड़े अंतर से हराना होगा, यानी इस मैच को अपने नाम करना होगा। अगर पाकिस्तान टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो इंग्लैंड के सामने 400 से 450 रनों का स्कोर रखना होगा और उसे अपनी दमदार गेंदबाजी से इस मैच को दो सौ सतासी रनों से जीतना होगा, तब जाकर सेमीफाइनल में क्वालिफाई कर सकती है पाकिस्तान। लेकिन अगर पाकिस्तान टीम पहले गेंदबाजी करती है तो टीम को मिले हुए लक्ष्य को केवल 16 गेंदों में हासिल करना होगा और इंग्लैंड को हराना होगा। दो गेंद बाकी रहते हुए मुकाबला जीतना होगा। ये तो किसी चमत्कार से कम नहीं होगा। ऐसे में दोनों ही मामलों में पाकिस्तान को अब कुदरत के निजाम का ही सहारा मान सकते हैं। लेकिन इस मुकाबले में पाकिस्तान ने इंग्लैंड के खिलाफ पहले टॉस को गंवा दिया और पाकिस्तान टीम पहले गेंदबाजी कर रही है। इंग्लैंड के बल्लेबाजों ने मैदान पर उतरते ही पाकिस्तान की गेंदबाजों की धज्जियाँ उड़ानी शुरू कर दी। इंग्लैंड टीम ने 12 ओवर में ही बिना विकेट कमाए उनासी रन बना लिए। यही इसको देखकर लग रहा है कि पाकिस्तान 16 गेंद में किसी भी हाल में हासिल नहीं कर, अब तो पाकिस्तान की हार निश्चित है और पूरी टीम को घर वापस लौटना ही होगा। यहीं तक था विश्व कप में पाकिस्तान का सफर। टॉस गवाते ही दिग्गजों का गुस्सा सातवें आसमान पर चढ़ गया और पाकिस्तान को खरी खोटी सुनाते हुए बड़े बड़े दिग्गजों ने ऐसा बयान दिया जिसे सुनकर आपके भी पैरों तले जमीन खिसक जाएगी।